प्यारे बच्चों नमस्कार। पिछली कक्षा में हमने जीव विज्ञान विषय के पहले अध्याय के दूसरे भाग में बहुत कुछ बातें सीखी थी। ज़रा एक बार उनको देख लेते हैं क्या क्या हमने सीखा। हमने जाना जैविक वर्गीकरण की आवश्यकता और उसके महत्व को, प्रजाति की अवधारणा का आकलन हमने करना सीखा, जैविक वर्गीकरण के विभिन्न स्तरों का वर्णन किस प्रकार किया जाता है ये हमने सीखा, विभिन्न वर्ग की संवर्ग की पहचान और उदाहरण के साथ उन्हें संबंधित करना भी हमने सीखा। आज हम आपके ग्यारहवीं कक्षा के जीव विज्ञान विषय के पहले अध्याय जीव जगत में भाग तीन का अध्ययन करेंगे और सीखेंगे। विभिन्न प्रकार के वर्गिकी सहायता साधनों का अध्ययन करेंगे। छात्रों को जैव विविधता के संरक्षण हेतु हम प्रेरित करने का प्रयास करेंगे। हमारे देश की जैव विविधता के प्रति छात्रों के मन में गर्व उत्पन्न हो और उसके महत्व को समझें, इस बात का भी हम प्रयास करेंगे। छात्रों में कला कौशल, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, जिज्ञासु प्रवृत्ति और अवलोकन कौशल का विकास विज्ञान के अध्ययन में बहुत ज़रूरी है। हम प्रयास करेंगे ये आप में विकसित हो। दैनिक जीवन में जीव विज्ञान को सहसंबंधित करना हमारा सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य होना चाहिए। इसके अलावा वर्गिकी में विभिन्न सोपान क्या हैं, जीवों के अभिलक्षणों का अध्ययन क्या है, किस प्रकार करते हैं, इसमें पहचान कैसे करते हैं, वर्गीकरण किस प्रकार किया जाता है, नामकरण किस प्रकार किया जाता है, ये सब हम आज हम सीखने वाले हैं। प्यारे बच्चों, जीवों की पहचान और नामकरण के लिए बहुत सारे क्षेत्र अध्ययन और प्रयोगशाला की आवश्यकता होती है। आपको बता दें, इस प्रकार की अध्ययन में नमूनों को कुछ स्थापित प्रक्रियाओं और तकनीकों के अनुसार संरक्षित करने की आवश्यकता होती है। इस प्रकार से जो हम जानकारी इकट्ठा करते हैं उनको भविष्य के अध्ययन के लिए नमूनों के साथ भी संग्रहित किया जाता है। अब ये जो वर्गिकी सहायता साधन हैं, जो वर्गीकरण में हमको सहायता करते हैं, इनका हम क्रमशः एक-एक करके विस्तार में अध्ययन करते हैं। क्या आपने कभी हर्बेरियम नाम सुना है? हर्बेरियम दरअसल में वनस्पति संग्रहालय में पौधों के एकत्र नमूनों को कागज की शीट पर सुखाकर और इन शीटों को विश्वव्यापी मान्य वर्गीकरण प्रणाली के अनुसार व्यवस्थित करते हैं। ये नमूने सूचना सहित भविष्य में अध्ययन के लिए वनस्पति संग्रहालय में सुरक्षित रखे जाते हैं। आपको बता दें, हर्बेरियम की सीट पर एक लेबल लगा दिया जाता है और इस लेबल पर पौधे को एकत्र करने का स्थान, उसकी तिथि, पौधे का अंग्रेजी में नाम, स्थानीय नाम और वैज्ञानिक नाम आदि लिखा रहता है। हर्बेरियम वर्गिकी अध्ययन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साधन है और तत्काल संदर्भ तंत्र के रूप में ये एक प्रकार से उपलब्ध रहता है। आपको हर्बेरियम में मैंने जो कुछ बातें बताई हैं उसको प्रैक्टिकली करने के लिए, उसको क्रियात्मक रूप से करने के लिए आप एक कार्य कीजिए, अपने आसपास के कुछ जंगली पौधों के नमूनों से हर्बेरियम शीट बना लें। कैसे बनानी है ये भी आपको मैंने बताया है। एक बार फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ, दोबारा बता देता हूँ कि आप जो भी वनस्पति का नमूना लेते हैं उसको कागज़ की में सुखा लीजिए और उसको दबा करके सुखाइएगा। जब वो सूख जाता है उसके बाद फिर जिस प्रकार से आपको बताया उसको हर्बेरियम शीट में लगा करके फिर उसका वैज्ञानिक नाम, उसका कॉमन नाम यानी कि जो उसका आम नाम है उसका हिंदी में नाम, अंग्रेजी में नाम ये लिख लीजिए। जो उसके इकट्ठा करने की तिथि है वो लिख लीजिए, स्थान लिख लीजिए और उसको बढ़िया ढंग से आप चिपका के रखिए ताकि आपका एक हर्बेरियम शीट बन जाएगा। तो मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आप ये हर्बेरियम शीट ज़रूर बनाएंगे और एक क्या, आप कई सारी बनाइए और उसको फ्रेम करके अपने सर को दिखाइए, अपने स्कूल में दिखाइए और अपने घर में लगाइएगा। एक और साधन है वनस्पति उद्यान। इनको सामान्यतया अंग्रेजी में बॉटनिकल गार्डन कहा जाता है। इन विशिष्ट उद्यानों में संदर्भ के लिए जीवित पौधों का संग्रहण होता है। इन उद्यानों में पौधों की स्पीशीज़ को पहचानने के लिए उगाया जाता है। प्रत्येक पौधे पर लेबल लगा रहता है और उस लेबल पर वनस्पतिक नाम या वैज्ञानिक नाम लिखा होता है। इसके अलावा उसके कुल का नाम लिखा रहता है। आपको मालूम है आपके आसपास कोई बॉटनिकल गार्डन है या कभी आप किसी बॉटनिकल गार्डन में गए हों, किसी वनस्पतिक उद्यान में कभी गए हों? चलिए हम बताते हैं आपको, जो विश्व का सबसे प्रसिद्ध बॉटनिकल गार्डन है वो क्यू नाम से है और वो इंग्लैंड में स्थित है। भारत में जो बॉटनिकल गार्डन है, एक तो Indian botanical garden Howrah Paschim Bengal में है, कलकत्ता के पास, और दूसरा है नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये जो कि लखनऊ में है, उत्तर प्रदेश के अंदर। उत्तर प्रदेश में ही एक और नया बॉटनिकल गार्डन बना है, जो नोएडा है, वहाँ पर एक नया बॉटनिकल गार्डन वनस्पतिक उद्यान बना है। कभी आपको मौका लगता है तो आप भारत में स्थित इन वनस्पतिक उद्यानों को देखने का अवश्य प्रयास करें। तो इस प्रकार से आप इन वनस्पतिक उद्यानों में अवश्य जाइएगा और नाना प्रकार के पौधों के बारे में सूचना एकत्रित करिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। इसमें क्या होगा, आपकी पिकनिक की पिकनिक हो जाएगी और आपका शैक्षिक ज्ञान भी संवर्धित होगा। एक और साधन की बात करते हैं, संग्रहालय। आपने म्यूजियम सुना होगा, अंग्रेजी में म्यूजियम कहते हैं। ये संग्रहालय प्रायः शैक्षिक संस्थानों जैसे विद्यालय और कॉलेजों में स्थापित किए जाते हैं। हो सकता है आपके आसपास के विद्यालय में हो, आपके विद्यालय में हो, तो आप ज़रूर देखिएगा। इन संग्रहालयों में अध्ययन के लिए परिरक्षित पौधों तथा प्राणियों के नमूने होते हैं। परिरक्षित समझते हैं ना आप, उनको सुखा करके, पौधों को सुखा कर, जैसे हर्बेरियम शीट आपको बताई है, इसी प्रकार से उनको विभिन्न प्रकार के नमूनों में रखते हैं और प्राणियों को परिरक्षित घोल में डाल करके जारों में रखा जाता है और उन जारों पर फिर लेबल लगा दिया जाता है, उस जीव का नाम, उसका वैज्ञानिक नाम, जोलॉजिकल नाम, और इस प्रकार से वो संग्रहालय में रखे जाते हैं। कीटों को एकत्र करके, आ, अब कीटों को कैसे एकत्र किया जाए? अब कीटों को, कीड़े तो बहुत होते हैं, तो क्या उनको मारना चाहिए? आपकी, आपका मन क्या कहता है, किसी को मारना चाहिए क्या? तो मारना नहीं चाहिए। कई बार कहते हैं कि भाई कीटों को मारने के बाद जो है पिन लगा के रख लीजिए, लेकिन मैं इस बात से इत्तेफाक नहीं रखता हूँ। मेरे विचार से जब कीट मर जाता है या कीट को किसी वजह से मर गया है तो उसको आप उठा करके डिब्बे में पिन लगा कर रख लीजिए। और जो कमर्शियल या जो व्यावसायिक तरीके से जो संग्रहालय में रखा जाता है, वहाँ पे कीटों को एकत्रित करने के लिए उनको मारा जाता है और उसके बाद डिब्बों में पिन लगाकर रखते हैं। लेकिन हम जीव विज्ञान के छात्र हैं, सारा संसार जीवों से भरा हुआ है, सबके लिए प्रेम होना चाहिए, इसलिए किसी को मारना नहीं चाहिए। अपने सुख के लिए किसी को कष्ट देना अच्छी बात नहीं है। अब कीट का भी अगर आपको कोई नमूना लेना है तो कीट की जब मृत्यु हो जाती है, मृत हो जाता है, उसके बाद उसको आप डिब्बे में पिन लगाकर रख सकते हैं। बड़े प्राणी जैसे पक्षी तथा स्तनधारी को प्रायः भर करके परिरक्षित करते हैं। इनको भी तभी करते हैं जब इनकी मृत्यु हो जाती है। ऐसा नहीं कि इनको मारो पहले उसके बाद रखो, ये एक अच्छी अवधारणा नहीं है, ये प्रेम के विरुद्ध है, प्रकृति के विरुद्ध है। इसलिए जब उसकी मृत्यु हो जाती है तभी उसको अपने परिरक्षण के लिए रखना चाहिए। संग्रहालय में प्रायः प्राणियों के कंकाल भी रखे जाते हैं। ये कंकाल भी आपको बता दें, शायद हो सकता है आपने अपनी प्रयोगशाला में देखा हो। अब कुछ सालों से जो प्राणियों के कंकाल हैं, दरअसल में अब ये जो प्लास्टर ऑफ पेरिस है और उसके सांचे में बनाकर रखे जाते हैं, वास्तविक कंकालों को अब वहाँ से हटा दिया गया है। कुछ इस प्रकार के नियम बने हैं प्रयोगशालाओं में, ख़ास तौर पे और म्यूजियम्स में, कि इस बात को हम कोशिश करते हैं कि जो प्राणी हैं उनके अंगों को वहाँ न रखा जाए। एक अन्य साधन है प्राणी उपवन, जिसको सामान्यतः चिड़ियाघर कहते हैं या अंग्रेजी में जूलॉजिकल पार्क कहते हैं। प्यारे बच्चों, क्या कभी आप किसी चिड़ियाघर गए हैं या किसी चिड़ियाघर के बारे में आपने सुना है, जानकारी प्राप्त की है? जो बच्चे दूर दराज जंगल के पास इनके घर हैं, गांव हैं, वो तो वैसे ही देखते हैं, लेकिन चिड़ियाघर जो है ये शहरों में बनाए जाते हैं। विशेषतः इन उपवनों में क्या होता है कि अधिकांशतः वन्य आवासी जीवित प्राणी रखे जाते हैं। एक फ़र्क आ गया, संग्रहालय में मृत रखे जाते हैं जबकि चिड़ियाघर में जीवित प्राणी रखे जाते हैं। और इनसे हमें वन्य जीवों की मानव की देखरेख में आहार, प्रकृति तथा व्यवहार को सीखने का अवसर प्राप्त होता है। जहाँ तक संभव होता है प्राणी उपवनों में विभिन्न प्रकार के प्राणी उपलब्ध कराए जाते हैं। चिड़ियाघर में सभी प्राणियों को उनके प्राकृतिक आवासों वाली परिस्थितियों में रखने का प्रयास किया जाता है। तो जब कभी मौका लगेगा आप चिड़ियाघर अवश्य जाएंगे और चिड़ियाघर जब जाएंगे तो पिकनिक के साथ साथ आप विभिन्न प्रकार के जानवरों के बारे में वहाँ लिखा होता है, उनके व्यवहार को देखिए, उनको समझिए और उसके बाद घर आकर के उसके ऊपर एक अपना छोटा सा एक पैराग्राफ लिखिए, एक छोटा सा उसमें अपना जो भी आपको मन में उनके उद्गार व्यक्त होते हैं आपके, उनको लिखिएगा। इससे आपको एक स्मृति बनी रहेगी कि हम उस दिन उस चिड़ियाघर में गए थे और वहाँ नाना प्रकार के जानवरों को हमने देखा था और वो किस प्रकार का व्यवहार कर रहे थे, कैसे वो आनंद ले रहे थे, इसको देख करके आप उनके बारे में लिखिएगा। वर्गिकी विज्ञान या वर्गीकरण विज्ञान में एक और साधन है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। शायद आप पहली बार नाम सुन रहे होंगे, उसको कहते हैं कुंजी अथवा चाबी। अंग्रेजी में इसको की कहते हैं। और कुंजी अथवा चाबी का प्रयोग समानताओं तथा असमानताओं पर आधारित होकर के पौधों तथा प्राणियों की पहचान में किया जाता है।
ये कुंजी विपर्यासी लक्षणों, यानी कि एकदम विपरीत लक्षण, जो प्रायः जोड़ों के रूप में, युग्मों के रूप में होते हैं और उनको हम युग्मित कहते हैं, इनके आधार पर ये होती हैं। कुंजी दो विपरीत विकल्पों को चुनने को दिखाती है, आपको विकल्प दिखाती है कि या तो ये विकल्प लीजिए या ये विकल्प लीजिए। दो विपरीत विकल्प होते हैं। जैसे फॉर उदाहरण के लिए मैं आपको बताता हूँ कि मान लीजिए आपने एक पौधा देखा और उस पौधे को आपने पहचानना है एक वैज्ञानिक की तरह, तो वहाँ पर दिया होगा कि क्या यह झाड़ी है, क्या यह शाक है। अर्थात अगर वो शाक के रूप में है तो उस पर आप टिक कर देंगे, उस पर निशान लगा देंगे। यदि वो झाड़ी के रूप में है तो आप उसको लेंगे। यानी बिल्कुल दो विपरीत, जैसे झाड़ी में कांटे हैं, झाड़ी में कांटे नहीं हैं, इस प्रकार से विपरीत विकल्प दिए होते हैं, तो उनको चुन करके हम इस प्रकार से प्राणियों का वर्गीकरण करना प्रारंभ करते हैं। तो होता क्या इससे? इसके परिणाम स्वरूप एक को मान्यता तथा दूसरे को अमान्यता प्राप्त होती है। अर्थात एक को हम मान लेते हैं और दूसरे को हम नहीं मानते हैं। तो इस प्रकार से हम किसी भी जीव का, चाहे वो पौधा है या जीव है, उसके विभिन्न लक्षणों को हम मान्यता और अमान्यता के आधार पर हम उनको पहचान करते हैं और फिर उसके बाद फिर उसका उस पहचान से वर्गीकरण में हमको सहायता मिलती है। कुंजी में प्रत्येक कथन मार्गदर्शन का कार्य करता है। अर्थात अगर ना है वो भी मार्गदर्शन कर रहा है, हाँ है वह भी मार्गदर्शन करना है। पहचानने के लिए प्रत्येक वर्ग की संवर्ग, जैसे कुल, वंश तथा जाति के लिए अलग वर्ग की कुंजी की आवश्यकता होती है। इसलिए कुंजी का आप विशेष अध्ययन करें। परीक्षा में कुंजी के ऊपर प्रश्न आते हैं, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। तो वर्गीकरण में, वर्गिकी विज्ञान या वर्गीकरण विज्ञान में हम नाना प्रकार के साधनों की बात कर रहे हैं। इसके अतिरिक्त कुछ अन्य माध्यम हैं, आइए उनको भी एक एक करके जानते हैं। एक है नियम पुस्तिका, जिसको नियमावली भी कह सकते हैं या अंग्रेजी में उसको मैनुअल कहते हैं। ये क्या होती है, इसको जानना जरूरी है। किसी भी क्षेत्र में पाई जाने वाली स्पीशीज को पहचानने में तथा विस्तृत वर्णन को लिखने के लिए इसके द्वारा सहायता मिलती है। हम किसी पौधे को, किसी जीव को जानना चाहते हैं, उसको पहचानना चाहते हैं, तो उसके बारे में विस्तार से लिखा होता है और उससे फिर हमको सहायता मिल जाती है।
एक और साधन है मोनोग्राफ। मोनोग्राफ एक पुस्तक है जिसमें किसी एक विषय पर विस्तृत जानकारी दी होती है और किसी एक टैक्सॉन की पूरी जानकारी होती है। टैक्सॉन के बारे में हमने पिछली कक्षा में जाना था। आपको याद है टैक्सॉन क्या होता है? आप एक बार अपने मस्तिष्क में दोहराइए उसको, टैक्सॉन क्या होता है। वर्गीकरण के प्रत्येक स्तर पर प्रत्येक पद को उस स्तर पर उस पद का एक टैक्सॉन का रूप दिया जाता है। तो इसलिए किसी भी पद पर किसी भी स्तर पर जो टैक्सॉन है उसकी विस्तृत जानकारी मोनोग्राफ में मिल जाती है। एक और साधन है सूची पत्र। इसको अंग्रेजी में कैटलॉग कहते हैं और ये कैटलॉग सही पहचान करने में सहायता करते हैं। एक और साधन है फ्लोरा। फ्लोरा एक प्रकार की पुस्तक है, उसमें किसी क्षेत्र के पौधों तथा उसके वास स्थानों के विषय में विस्तृत जानकारी मिलती है। जैसे उदाहरण के लिए आप मान लीजिए असम के किसी क्षेत्र में रहते हैं या पूर्वांचल के किसी क्षेत्र में रहते हैं या पंजाब के किसी क्षेत्र में रहते हैं, तो वहाँ का जो आ, जो वहाँ का स्वाभाविक वासस्थान है, वहाँ पर किस प्रकार के पौधे हो रहे हैं जो स्वतः उगते हैं, उनकी जानकारी उस विशेष स्थान के फ्लोरा पुस्तक में मिल जाती है। तो फ्लोरा में उस विशेष क्षेत्र में मिलने वाले पौधों की स्पीशीज की जानकारी होती है। प्यारे बच्चों, जीव जगत, उसमें जीवन क्या है, उसमें जीव क्या है, फिर इनका नामकरण कैसे करते हैं, नामकरण के क्या-क्या नियम हैं, कौन-कौन सी पद्धतियां हैं, वर्गीकरण क्या है, वर्गीकी विज्ञान क्या है, विभिन्न प्रकार के संवर्ग क्या हैं, ये हम सब जान चुके हैं, सीख चुके हैं। आज हमने इस पूरे अध्याय को लगभग पूर्ण करते हुए जो कुछ जाना है उसको एक बार फिर से दोहरा लेते हैं। हमने देखा विभिन्न प्रकार के साधन जो कि वर्गिकी में सहायक होते हैं। हमने हर्बेरियम के बारे में जाना। हर्बेरियम एक पौधे के सुखा करके शीट पर लगाया हुआ चित्र है। इसके अलावा वनस्पति उद्यान आप अवश्य जाइएगा, नाना प्रकार के पौधों को वहाँ देखिएगा और उसके बारे में सूचना एकत्रित करके अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखिएगा।
कभी जीवन में मौका लगता है संग्रहालय अवश्य जाइए। म्यूजियम के बारे में हमने चर्चा की। इसके बाद हमने प्राणी उद्यान या प्राणी उपवन, जिसको चिड़ियाघर कहते हैं, अंग्रेजी में जूलॉजिकल पार्क कहते हैं, जब भी आपको जीवन में अवसर मिले आप अवश्य जाइए और देखिए वहाँ किस प्रकार से प्राणी जीवन जी रहे हैं। इसके अलावा हमने कुंजी के बारे में, चाबी या की के बारे में विस्तार से चर्चा की है। जो अन्य साधन हैं जैसे फ्लोरा, नियमावली, मोनोग्राफ, सूची पत्र आदि हमने भली भांति समझ लिए हैं। प्यारे बच्चों, इस जीव जगत अध्याय में हमने बहुत सारी बातें सीखी हैं और आज इस अध्याय के अंतिम भाग में हमने जो साधन हैं, जिन साधनों से हमको वर्गीकी में सहायता मिलती है, उसके बारे में विस्तार से जाना है। हम एक बार फिर से पूरे अध्याय को आपके सामने संक्षेप रूप से रखते हैं। हमने इस अध्याय में जीव जगत में क्या-क्या जाना। सबसे पहले हमने जाना जीवन क्या है। जीवन दार्शनिक रूप में तो बहुत कुछ अलग है, लेकिन हमने जीवन को वैज्ञानिक रूप से जानने का प्रयास किया है। जगत क्या है और इस जगत में जीव विविधता क्या है। अगर आप देखें, आप बहुत दूर जाने की ज़रूरत नहीं है, अपने आसपास किसी घास के मैदान में जब आप बैठे हैं या अपने खेत में बैठे हैं और एक मुट्ठी मिट्टी उठाकर देख लीजिए तो आपको मिट्टी नहीं बल्कि मिट्टी में छोटे-छोटे रेंगती हुई चींटियां नजर आएंगी, छोटे-छोटे कीड़े नजर आएंगे, हो सकता है केंचुआ निकल आए। तो जीव जगत में जीवों का जो आवास है, जीव है, वो पृथ्वी के अंदर तो है ही, पृथ्वी के ऊपर भी है, पानी के अंदर है। देखिए मछलियां हैं, नाना प्रकार के जलीय जीव हैं और आकाश में तो आप देखते ही पक्षी उड़ते हैं, नाना प्रकार के पक्षी जो हैं कलरव करते हैं। तो ऐसा कोई स्थान ही नहीं है जहाँ जीव ना हो। और तो और जो हमारा शरीर है उसके अंदर जो आते हैं, क्या आपको मालूम है वहाँ पर भी जीव हैं? आपको हैरानी होगी, आप सोचेंगे ऐसी कैसी बात कर रहे हैं हमारे गुरुजी आज। बच्चों, हमारी जो आंत है उसमें बहुत सारे जीवाणु होते हैं जो कि भोजन के पाचन में सहायक होते हैं।
तो इनका जो जीवों का जो वास स्थान है, बड़ा विस्तृत है। ये जो विविधता है, ये विविधता किसी एक क्षेत्र में हम जाते हैं, जब समुद्र किनारे जाते हैं तो नारियल के बड़े बड़े खड़े पेड़ हमको आकर्षित करते हैं। इसी प्रकार से जब हम किसी पर्वतीय स्थान में जाते हैं तो वहाँ पर की जो जैव विविधता बिल्कुल अलग प्रकार की होती है। घास के मैदानों की बिल्कुल अलग प्रकार की होती है। ये जैव विविधता हमको आकर्षित करती है, हमको लुभाती है अध्ययन के लिए। तो जीव विज्ञान के छात्र होने के नाते हमको उनको बड़े ही ध्यान से अध्ययन के लिए देखना चाहिए। तो इससे क्या होता है कि जो हमारा अवलोकन कौशल है, जिसको हम अंग्रेजी में ऑब्जर्वेशन स्किल कहते हैं, ये बढ़ता है। एक कुशल वैज्ञानिक होने के लिए आप में अवलोकन कौशल का विकास होना बहुत ज़रूरी है। उसके साथ साथ एक एक चीज़ को बहुत ही बारीकी से देखना, उसके बारे में अध्ययन करना, उसके बारे में लिखना, उनकी ड्राइंग बनाना, उनका एक प्रकार से चित्र बनाना, ये आपके कला कौशल को, आपकी विश्लेषण क्षमता को और जीवन में जीव विज्ञान को संबंधित करने को भी जोड़ता है। तो कितनी सारी चीज़ें आप देख रहे हैं, इसलिए आप पढ़ाई को एक बोझ ना माने, उसको आनंद में लें, जीवन के साथ जोड़ें, तो यही पढ़ाई आपकी आनंद में तब्दील हो जाती है। आपको लगता है कि हर वक्त जो है आप आनंद की स्थिति में हैं, पिकनिक की स्थिति में हैं, आप पिकनिक भी कर रहे हैं, साथ साथ आप सीख भी रहे हैं। तो हमने जाना कि किस प्रकार से जीव हैं और इनको कैसे जाना जाए। इसके लिए हमने देखा कि मनुष्य ने अपनी उपयोगिता के हिसाब से जो जो उसके लिए उपयोगी थे उनको अपने जीवन में लाए, फिर उनके बारे में जानने का प्रयास किया, उनके बारे में जानने के लिए उनके विभिन्न लक्षणों को पहचाना, जीव के लक्षणों को देखा, फिर उन लक्षणों के आधार पर उनको उनके नामकरण और उनके वर्गीकरण की प्रक्रिया प्रारंभ हुई। वर्गीकरण की प्रक्रिया में भी हमने देखा कि किस प्रकार के वर्गीकरण के विभिन्न प्रकार की जो मानव सभ्यता है उसमें नाना प्रकार के स्तर पर, नाना प्रकार के समय में अलग-अलग प्रकार से उनको वर्गीकृत करते गए। बच्चों, इस वर्गीकरण में जो विभिन्न प्रकार के साधन हैं जिनका हमने आज विस्तार से वर्णन किया है, ये भी इसमें सहायक हैं। अब जो कुछ भी आपने अध्ययन किया है, आपने कितना सीखा, ये हमें कैसे पता लगेगा? चलिए इसके लिए हम आपसे कुछ प्रश्न करते हैं। लेकिन आज हम आपसे बहुत छोटे-छोटे प्रश्न करेंगे कि जैसे आपको किसी प्रश्न के चार आपको हमने विकल्प दे दिए, आपको जो सही विकल्प है उसका उत्तर आपको देना है। इनको हम वस्तुनिष्ठ प्रश्न कहते हैं या अंग्रेजी में हम इसको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन एमसीक्यू के नाम से जानते हैं। और अब तो ये बोर्ड की परीक्षाओं में भी आ, आने लगे हैं। तो पहला प्रश्न है, बॉटनिकल गार्डन या वनस्पति उद्यान तथा जूलॉजिकल पार्क या प्राणी उद्यान, प्राणी उपवन या चिड़ियाघर में अब आपके पास विकल्प है। केवल जीवित स्थानिक जातियों का संग्रहण होता है। ये ए ऑप्शन है, ए विकल्प है। बी विकल्प में केवल जीवित विदेशज जातियों का संग्रहण होता है। तीसरा विकल्प है सी, जीवित स्थानिक तथा विदेशज जातियों का संग्रहण होता है। और चौथा और अंतिम विकल्प है केवल स्थानिक पादपों तथा प्राणियों का संग्रहण होता है। आप सोचिए, आप बताइए इसका क्या उत्तर होगा। चलिए हम बताते हैं इसका उत्तर। तीसरा विकल्प है सी, जीवित स्थानिक तथा विदेशज जातियों का संग्रहण होता है। एक और प्रश्न दे रहे हैं आपको, पादपों तथा प्राणियों की पहचान तथा वर्गीकरण करने में वर्गीकीय कुंजी एक वर्गीकीय साधन है। इसका प्रयोग किसे तैयार करने में किया जाता है? ये प्रश्न है। अब इसके विकल्प बताते हैं आपको। पहला विकल्प है मोनोग्राफ, दूसरा है वनस्पति जात या फ्लोरा, तीसरा विकल्प है पहला और दोनों विकल्प यानी अर्थात ए तथा बी दोनों, जिसमें मोनोग्राफ और वनस्पति जात दोनों आते हैं, और चौथा विकल्प है इनमें से कोई नहीं। तो जो आपने सीखा है स्वयं आकलन कीजिए। इसका उत्तर तीसरा विकल्प है ए तथा बी दोनों। अब हम कुछ आपको गृह कार्य देते हैं जिससे आपका ये अध्याय पूरी तरीके से आप इसको समझ लें। तो पहला प्रश्न है, किसी जीव की पहचान और वर्गीकरण में कुंजी किस प्रकार से उपयोगी है? दूसरा प्रश्न, क्या आपको लगता है कि प्राणी उद्यान और वनस्पति उद्यान मनोरंजन के उद्देश्य से हैं या उनका कुछ और वैज्ञानिक मूल्य है? अब ये एक खुला प्रश्न है, हम कुछ नहीं कह रहे, जो आपको लगता है वो लिखना है। इसमें आपको अपनी राय व्यक्त करनी है और राय व्यक्त करके उसको अपने अध्यापक को अवश्य दिखाएंगे। तो प्यारे बच्चों, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। आपने भी जीव जगत के बारे में बहुत कुछ जाना है। इसका निरंतर सतत अध्ययन करिए, स्वाध्याय करिए और अभ्यास के प्रश्नों को फिर से करिए। इससे ये अध्याय आपका पूर्णतः आपकी अपनी संपत्ति हो जाएगा। इसके बारे में फिर कहीं से कोई आपसे कोई पूछेगा तो आप बड़े ही आनंद में उसका बारे में बताएंगे। और यही हमारी पढ़ाई का मुख्य उद्देश्य है कि पढ़ाई आनंद के लिए हो, जीवन को जानने के लिए हो।
और हमेशा प्रसन्न रहने के लिए हो। तो इन्हीं शब्दों के साथ हमारी समस्त शुभकामनाएं आपके उज्जवल भविष्य के लिए। फिर मिलेंगे। धन्यवाद।